अवेद सेनिटाइजर बनाने की फैक्टरी का भांडा फोर उत्तर प्रदेश के कोशामबी जिले के सैनी कोतवालिक शेत्र अंतरगत सिराथु कस्वे के वाड नमबर दस में अवेद रूप से सैनिटाइजर बनाने की फैक्टरी का भंडा फोर हुआ है ड्रग इंस्पेक्टर खाद सुरक्षा अधिकारी, SDM वस्थानी पुलिस ने चापा मारी कर भारी मात्रा में सैनिटाइजर बनाने की समगरी वा सैनिटाइजर बरामत किया है जांच में यह खुलासा हुआ है कि मेडिकल स्टोर के लाइसेंस पर सैनिटाइजर बनाने का गौरक धंदा किया जा रहा था मौके से कई लाख रुपए के केमिकल बरामत कर एक युवक को गिरपतार किया गया है ड्रग इंस्पेक्टर राहुल कुमार को मुकबिर के जरिये सूसना मिली थी कि सैनि कोतवाली के सिराथू नगर पंचायत के वार्ड नमबर 10 बनपुकरा गाउं में अवैद तरीके से सैनिटाइजर बनाने का काम पिछले काफी समय से चलता रहा है कॉरोना वाइरस के संक्रमन की रोकथाम के लिए इन दिनों सैनिटाइजर की मांग बाजार में अधिक है जिसका फायदा फरजी तरीके से बनाने वारे उठा रहे हैं सिराथू कस्वे के बनपुक्रा गाउं में भी सैनिटाइजर बना कर मौके का फायदा उठा रहे बाजारों में बेचा जा रहा है पुलिस और प्रशासन की सैयूख टीम ने कारवाही करते हुए बनपुक्रा गाउं स्थित मैडिकल स्टोर में छापा मार कर वहां बन रहे सै मगरियां बरामद की हैं कई छोटे बड़े ड्रम में कई लाख रुपए कीमत के सैनिटाइजर बनाने के कैमिकल वा अन्य उकरन बरामद हुए हैं मौके पर मौझूद शक्स सैनिटाइजर बनाने के कोई कागजात अधिकारियों की टीम को नहीं दिखा सका जिसके बाद हि में यह पता चला है कि मेडिकल स्टोर के नाम पर लाइसेंस लेने के बाद सैनिटाइजर बनाने का गोरग धंदा किया जा रहा था SDM सिराथू राजेश कुमार सिंग, CEO सिराथू रामवीर सिंग की मौझूदगी में सैनिटाइजर बनाने वाली फर्जी कंपनी को सीज कर दिया गया है वो मैं आ करके यहां देखा तो वाकाई में हमें काफी मात्रा में सीनेटाइजर राप्त हुआ है सर क्या होगा इसके बाद कारवाई वाद मैं ये सारे सीनेटाइजर को सीज करने के बाद और डrug आट के दिता है पारवाई की सरावना पर्चे मैं ड्रेग इस्पेक्टर कर सांदी राभुकुमार